नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। आज मेरे साथ रहेंगी बहुत ही वरिष्ठ और मेरे लंबे टाइम की कंटेम्प्रेरी कावेरी बामजई, जिनकी बहुत ही महत्वपूर्ण किताब आई है The 3 Khans। ये मैं किताब दिखा रहा हूं, अगर आप करीब से देख सकते हैं, 3 Khans, ये किसी कोई राजनीतिक पर्सनालिटी नहीं है, लेकिन ये तीन जो सबसे बड़े खान हैं हमारे हिंदी फिल्म जगत के, Salman Khan, बीच में शाहरुख खान और Aamir Khan. हम इनकी बात करेंगे, क्यों हम इतिहास के कार्यक्रम में बात करेंगे। आइए सबसे पहले हम कावेरी से आपका परिचय कराएं। कावेरी जी, इस कार्यक्रम में आने का बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
इतनी बेहतरीन किताब लिखने के लिए बहुत आपका congratulations, you know.
Thank you. आप, आपसे ये, um, कंग्रेचुलेशंस, uh, पाके I feel particularly blessed because, uh, आपने जितनी किताबें लिखी हैं, I think, uh, <laughs> किसी और जर्नलिस्ट ने उससे ज़्यादा नहीं लिखी होंगी।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं, ऐसा तो नहीं, मतलब मैंने तो जो, आ, मतलब इंस्पिरेशन ड्रॉ की है वो बहुत बड़े पत्रकारों से ड्रॉ की है जिन्होंने अपनी पत्रकारिता की ज़िंदगी के साथ-साथ किताबें लिखते आए हैं।
जी।
मेरे से ज़्यादा प्रोलिफिक बहुत लोग रहे हैं, लेकिन thank you for also, you know, recognising the fact.
और आपकी अपनी किताब आ रही है, आ गई है इनफैक्ट, सो कंग्रेचुलेशंस।
जी, मेरी मतलब आ गई इनफैक्ट अभी हाल ही में मतलब उसकी प्री बुकिंग शुरू हुई है।
जी।
आपकी किताब पढ़ के जो सबसे पहले मुझे लगा कि ये फिल्म जगत के ऊपर होने के बावजूद मेरे को इतिहास में और जहाँ पे मेरी कार्यक्रम में राजनीति का एक सेंट्रल फोकस रहता है, क्योंकि मेरी पत्रकारिता में मतलब पॉलिटिक्स मेरा मेन एरिया रहा है, ऑल्दो फिल्म्स के बारे में मैं शुरुआत के दिनों में लिखता था।
जी। बिल्कुल।
तो इसमें जो चीज़ को लगा है कि ये जो तीन खान्स की बात की है और जिस पीरियड में आपने बोला लेट 1980 से अभी तक का, ये वो दौर है जिसमें हिंदुस्तान का चेहरा जो है पूरी तरह से, जो शब्द मैंने अपनी किताब में इस्तेमाल किया, रिकॉन्फ़िगर हो गया है एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट के द्वारा।
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
इसी पीरियड में तीन खान आते हैं अलग-अलग डाइवर्स बैकग्राउंड से। कुछ लोग सक्सेसफुल फिल्म जगत के परिवार से आते हैं, जैसे सलमान, उनके पिता बहुत बड़े, अ, स्क्रिप्ट राइटर थे। Aamir Khan, जिनके पिता उतने सक्सेसफुल फिल्म प्रोड्यूसर नहीं थे, और शाहरुख खान जो दिल्ली से जाते हैं आउटसाइड फिल्म सोसाइटी, टेलीविजन के माध्यम से, the new medium which open doors for Bollywood.
बिल्कुल।
ये तीन अलग-अलग रूट से जाते हैं और पूरी तरह से नाइन्टीज़ की दुनिया में छा जाते हैं। और आते-आते अभी हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, इनका करियर एंड हो रहा है। और जो हिंदुस्तान में जो लोग जिस, जिस हिंदुस्तान में उनकी एंट्री हुई थी, वो हिंदुस्तान ऐसा लगता है कि शायद अभी अपने लास्ट स्टेजेस में है।
बिल्कुल।
तो आपसे समझना चाहता हूँ कि आपने, आपका जो पर्सपेक्टिव है, आपने इसको किस तरह से प्रेजेंट किया, मेरे जरा दर्शकों के लिए समझाइए।
जी।
मैं तो किताब से समझ गया।
<laughs> जी। अ, एक तो अम, अ, जैसे आपने कहा ये लेट 80s में आए, तीनों 1988 में आए, तीनों 1965 बॉर्न हैं, they are the same age.
जी। ji.
ये जो अ, इनकी एज और मेरी एज ऑलमोस्ट सिमिलर है, तो ये जैसे ही पब्लिक लाइफ में आए, मैं भी जर्नलिज्म में आई, तो मुझे हर समय लगा कि मैं इनके पीछे पीछे <laughs> भाग रही हूँ, ये मेरे आगे आगे भाग रहे हैं।
राइट। राइट।
इनकी फिल्में आती गई, इनके टीवी शोज आते गए, ये बढ़ते गए। Shah rukh khan को हमने टीवी पे देखा, फिर वो फिल्मों में आए 92 93 में उन्होंने बड़ी बड़ी फिल्में करी।
हम्म।
Aamir Khan 98 88 में आए, कयामत से कयामत तक, बिल्कुल यंग रोमांस था, हमने देखा नहीं था ऐसा काफ़ी समय तक।
यस, बिल्कुल।
Amitabh Bachchan थे बड़े हीरो सेवेंटीज़ के। एटीज़ में हमने तीन तीन लोग देखे जो काफ़ी पॉपुलर थे, अनिल कपूर, जैकी श्रॉफ और सनी देओल।
हम्म।
बट उनकी जो फिल्में थी वो यंग नहीं थी, वो लोग यंग थे बट बिल्कुल।
हम्म। तो कल्ट फॉलोइंग नहीं हुई।
और वो जो यूथ आ रहा था, जैसे जो राजीव गांधी को देख रहा था और वो देख रहा था कि इनका एक नया इंडिया ये प्रॉमिस कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि वो कांग्रेस में करप्शन ख़त्म कर देंगे, उन्होंने मार्टिन लूथर किंग के बोला that I have a dream, उन्होंने कंप्यूटर्स लाए, um, उनका जो विजन था, उन्होंने वोटिंग एज को 18 बनाया, which was a really significant move.
हम्म। हम्म। ji. हम्म।
और पंचायती राज से डेमोक्रेसी का नक्शा बदल रहा था, तो ये सब हो रहा था। और ये जो बॉलीवुड था वो अभी भी इन तीन जैकी श्रॉफ, अनिल कपूर और सनी देओल की फिल्मों के में ही उलझ उल, रिलेट, लोग जो सिनेमा हॉल में जाते थे वो रिलेट नहीं कर पाते थे।
जो थोड़ा सा रिलेट नहीं कर पा रहे थे। हम्म।
वीसीआर आ गया था, लोग घर ही बैठ के, टेलीविजन अच्छा हो रहा था, दूरदर्शन में अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स आ रहे थे, ये टाइम था, बिल्कुल ये टाइम था, रामायण, महाभारत, ये सब शुरू हो गए थे दूरदर्शन पे।
हम्म। बिल्कुल। सीरियल्स का सिलसिला शुरू हो गया था।
तो इस समय ये तीन लोग आते हैं अलग-अलग दुनिया से। ऑल्दो Salman Khan और Aamir Khan एक दूसरे को जानते थे, उतनी अच्छी तरह नहीं।
हम्म।
वो Aamir Khan का एक अलग ही नेशनल थिएटर का, नेशनल कॉलेज में थे वो, उनका थिएटर था, फिर उन्होंने छोड़ दिया, फिर वो होली में आए, केतन मेहता की होली में, तो उनका एक अलग पैरेलल यूनिवर्स था।
बिल्कुल। हम्म। जी, जी, जी।
Salman Khan का अलग पैरेलल यूनिवर्स था, वो सूरज बड़जात्या की फिल्म में बड़े हीरो की तरफ आए, तरह आए 1989 में।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
और सल, Shah rukh khan जो थे वो दिल्ली में थे, थिएटर कर रहे थे और जामिया में थे और
हम्म।
टेलीविज़न में फिर आए। तो मुझे लगा कि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइम था जब पॉलिटिक्स में, और आपको ये ज़्यादा पता है पॉलिटिक्स में क्या हो रहा था ये।
हम्म। उस समय ये वही पीरियड है जब अयोध्या का आंदोलन धीरे धीरे जोर पकड़ा था और हिंदुस्तान और हिंदुस्तानियों की जो है सोच है उसमें परिवर्तन शुरू हो गया था।
जी। बिल, बिल्कुल। बिल्कुल।
जो चीज़ें दबे स्वरों में लोग महसूस करते थे आज़ादी के बाद कि दी अदराइजेशन ऑफ मुस्लिम्स, उसका एक सेंस धीरे धीरे उनको कॉन्फिडेंस मिल रहा था, अपना जो डिविडेंड्स था वो धीरे धीरे लोग छोड़ते हुए जा रहे थे।
बिल्कुल।
इस दौर में तीन खान आते हैं।
जी।
मैं एक बहुत ही मतलब थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ मैं खास तौर से, क्योंकि हम ये अमूमन कहते हैं कि हिंदुस्तान में सिनेमा और क्रिकेट एक ऐसे दो धर्म थे जो देश को यूनाइट करते थे, बाकी सब धर्म आ, में डिसयूनिटी होती है, डिविजन्स होते हैं।
जी। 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 बिल्कुल। एंड सबसे बड़े धर्म में ही डिसयूनिटी।
और सबसे बड़े, और आज स्थिति यह है कि आज क्रिकेट की दुनिया को लेके भी, जैसे हमने मोहम्मद शामी की शेमिंग को देखी और जैसे सिनेमा में अभी शाहरुख खान के बेटे को लेके एक इतना बड़ा कंट्रोवर्सी हुआ, तो cinema and cricket no longer appear to be the religions which can unite India.
बिल्कुल। शामी के बिल्कुल। Absolutely. And religion uh, united and also divided. Hinduism लोगों को इकट्ठा कर रहा है, but only as opposed to the other. जो अभी का हिंदुत्व जो बोलते हैं उसमें the other का होना बहुत ज़रूरी है।
जी जी।
अगर the other नहीं होगा तो वो जो हिंदुत्व का जो अभी जोर है वो कोलैप्स हो जाएगा।
हम्म।
और मुझे लगता है इसीलिए जो ये जो हमारे तीन हीरो थे एक समय के, इनको इंक्रीजिंगली the other बनाया जा रहा है, क्योंकि अगर इनको हम डिमोलिश नहीं करेंगे पहले तो हम जो इनके हिसाब से जो नया इंडिया है उसको कैसे खड़े खड़ा करेंगे।
हम्म।
तो मुझे लगता है जो अब हम जिस स्थिति में हैं वही मुझे, और ये मुझे परेशान करती है ये स्थिति, क्योंकि ये मेरा भारत नहीं है, ना मेरा इंडिया है ना मेरा भारत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि मैंने जो भारत देखा, जो इंडिया देखा, उसमें इट डजेंट मैटर, ये लोग, ये जो तीन खाने, they rarely played Muslims on screen, mostly they played very good Hindu boys.
बिल्कुल।
Karva Chauth भी <laughs>
एक एक बहुत इम्पोर्टेंट एक बहुत इम्पोर्टेंट फिल्म में मुसलमान का रोल है, वो है चक दे इंडिया, चक दे इंडिया।
जी। चक दे, वो बहुत ही सिग्निफिकेंट है, उसमें मैं आऊंगी या
शाहरुख खान, हाँ, के उसके ऊपर हम बात करेंगे थोड़ा सेपरेटली कि हाँ।
और वो करना भी चाहिए, क्योंकि वो जो, जो आप शमी के साथ जो अभी आप देख रहे हैं, वो चक दे में शाहरुख खान ने तेरह साल पहले हमें बताया था कि ये आने वाला है, एंड ये बहुत ज़रूरी था हमारे लिए।
बिल्कुल। ये हिंदुस्तान आने वाला है।
फिर ऑफ कोर्स उन्होंने ग्लोबल स्केल पे माय नेम इज़ खान बनाई, बट जो चक दे में जो वो एक डायलॉग है, जो उनको हॉकी कोच बोलते हैं कि अ, अ, नहीं, एक और उनके जो मित्र हैं उनको बोलते हैं कि सबको एक, एक गलती तो माफ़ है, और कबीर खान जो शाहरुख खान का कैरेक्टर है उनको देखता है और बोलता है सबको।
जी, कबीर खान, हाँ, कोई और उनके बोलते हैं।
एक गलती तो सबको माफ होती है,
सबको नहीं माफ़ है। मुसलमान को एक गलती भी करे जो चकते दिखाता है, एक गलती भी करे तो क्या बवाल मच जाता है, क्योंकि उन्होंने उस फिल्म में India lost to Pakistan and he was accused of having sold sold the national cause to Pakistan.
Betrayed the national cause and actually sold the nation. और
तो दैट आई थिंक जो उन्होंने वो डायलॉग मैं कभी नहीं भूलूंगी और आई थिंक हमें कभी नहीं भूलना चाहिए कि ये जो मॉडर्न मुस्लिम है उसको कोई गलती माफ नहीं है। He has to, if he has to survive in this new India, he has to, she has to conform to it. And that is the greatest tragedy, I think.
अ, तो क्या आपको एक सेंस ऑफ डेजा वू हुआ जब मोहम्मद शामी की शेमिंग हुई पाकिस्तान से मैच हारने के बाद?
बिल्कुल। जी।
और क्या आने वाले कल में कभी कोई फिल्म बनेगी जो किसी भी तरह से शामी की जो शेमिंग हुई उसको लेके सिनेमैटिकली रिफ्लेक्ट करेगी?
हम्म।
क्या ये आज के हिंदुस्तान में, आज के पॉलिटिकल स्थिति में, मुझे नहीं पता कि 2024 में आ, क्या होने वाला है राजनीति, लेकिन आज के दौर में इन टुडेज कॉन्टेक्स्ट क्या इसकी सिनेमैटिक रिफ्लेक्शन पॉसिबल लगती है आपको?
जी। जी। मुझे नहीं लगता। आज आप जो फिल्में देख रहे हैं, अभी सूर्यवंशी रिलीज हुई, इतनी बड़ी हिट हुई है, अगर आप उसमें कैरेक्टराइजेशन देखेंगे मुसलमान का, आपके पास एक अच्छा मुसलमान है, वो देशभक्त है, वो पुलिस फोर्स में है, वो जो एंटी नेशनल मुस्लिम है उसके पीछे जाता है, उन, he treats him like the enemy, और एक है आपका बैड मुस्लिम।
जी।
अब हमारा ये सिनेमा में ये कैरेक्टराइजेशन कैरेक्टराइजेशन आ गई है that the Muslim also, if he is ever shown or she is ever shown, has to be shown either as a good Musalman or a bad Musalman. And उसका जो बैरोमीटर है मेजर करने के लिए, वो ये उस पर डिपेंड करता है कि वो जो बैड मुसलमान है, बैड इन कोट्स, उसके प्रति वो कैसे बिहेव करता है, राइट?
हम्म। जी।
सो ये जो पॉपुलर सिनेमा में भी, अब पॉपुलर कॉन्शियसनेस में भी कितना डीपली इंट्रेंच्ड हो गया है कि हम ये देखते हैं और हमें बुरा भी नहीं लगता है कि अच्छा वो फिल्म बोल रही है कि चालीस लोग स्लीपर सेल की तरह भारत में इधर उधर सब बिखरे हुए हैं, हमें पता नहीं ये मुसलमान अच्छा मुसलमान है कि बुरा मुसलमान।
जी जी।
इतना डीपली इंट्रेंच्ड हो गया कि अगर आप हॉल में देखेंगे तो तालियां पड़ती हैं ऐसे ऐसे डायलॉग में।
जी जी।
ये पहले नहीं हुआ करता था।
जी।
हमारे मुस्लिम सोशल्स भी आए हैं, some of the biggest films like Pakeezah, Umrao Jaan, they've talked of a particular Muslim subculture with respect and uh, why not?
hmm.
It's part of our own culture. But we have now, I think हम एक ऐसे दौर में चल रहे हैं कि अगर हमें अच्छा भारतीय दिखना है, अच्छा इंडियन दिखना है, तो हमें अच्छा हिंदू होना ही पड़ेगा।
जी। बिल्कुल। आपकी बात सुनते सुनते और आपकी किताब पढ़ते पढ़ते मेरे को एक बात याद आई जब पिछले साल कोविड के लॉकडाउन के तुरंत बाद दिल्ली में मरकज़ पे जो का जो इंसिडेंट हुआ था कि उनको जो एक्यूज़ किया गया था, तब मेरे को एक दिमाग में ख्याल आया था जिसके ऊपर मैंने लिखा भी था कि क्या आज के हिंदुस्तान में अगर एम एस सथ्यू की गरम हवा का जो सेंट्रल कैरेक्टर सलीम मिर्ज़ा है, क्या वो तय करेगा कि मुझे हिंदुस्तान में ही रहना चाहिए और यहाँ के वर्किंग क्लास मूवमेंट के साथ इन्वॉल्व होना चाहिए?
जी, बिल्कुल।
क्या आज का मुसलमान ये सोचेगा, वो फैसला लेगा? और क्या आज के कंटेम्प्रेरी मुसलमानों को ये लगेगा कि शायद मेरे पूर्वजों ने कोई गलती कर दी थी पाकिस्तान ना जाकर, या फिर सेपरेट इलेक्टोरेट जो 1909 से चला आ रहा था उसको छोड़ देने से, क्या इन दो फैसलों से उन्होंने कोई गलती की थी?
जी, जी। जी।
तो हम इसका देखते हैं कि एक तरह से रिफ्लेक्शन आपकी जो किताब है इसमें ये बार बार कहीं ना कहीं से इसके इंडिकेशंस आते हैं। हम देखते हैं कि किस तरह से आपकी किताब में दिखता है कि अलग अलग पीरियड्स में खासतौर से Aamir Khan या शाहरुख खान साइलेंट नहीं होते हैं जैसे कि अब हो गए हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
तो मैं इसके बारे में आपसे समझना चाहूँगा कि इनकी साइलेंस कैसे हो गई है और क्या पुराने वाले हिंदुस्तान में शाहरुख खान के बेटे के साथ इस तरह का सलूक किया गया होता तो क्या उनका रिस्पॉन्स वो होता जो इस बार है, वो है टोटल साइलेंस।
एब्सोल्युटली।
अपने जन्मदिन के दिन भी उन्होंने अपने फैंस को लगभग ग्रीट तक नहीं किया।
जी, जी। मगर अ अ, इस बात में मैं ये बोलना चाहती हूँ कि अभी अ, जो अ, सतयुग की फ़िल्म में दिखाया गया कि अ, वो नहीं गए।
जी। नहीं गए, जबकि उनके परिवार के बहुत लोग चले गए
अ, बिल्कुल, बिल्कुल और अब ये ऑलमोस्ट एक गाली की तरफ बोली जाती है कि जाओ, पाकिस्तान जाओ और नहीं एग्ज़ैक्टली तो अभी शाहरुख खान को कितनी बार बोला गया है कि आप पाकिस्तान चले जाओ।
कि जाओ और अगर नहीं जाते हो तो हमारी तरह रहो।
तो उन्होंने मुझे काफ़ी टाइम मुझे ये बोला कि पाकिस्तान ही क्यों? <laughs> मतलब कोई और देश में भेज दो भाई, अगर आपको इतना शौक है कि मैं यहाँ नहीं रहूँ।
जी।
मतलब बट उस उस जोक के पीछे भी उनका दर्द दिखता है। क्यों उनको बोला जाता है कि ए ये हमारे इतने लोग चले गए पाकिस्तान, वो उनके जो फैमिलीज़ हैं, इन सब की फैमिलीज़ नहीं गई, कोई कारण होगा और ये कारण था जो भारत था वो उनका भी है एंड था और रहेगा।
हम्म।
बट जो हम देखते हैं कि 2002 के बाद जैसे आमिर ने जो करंट प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके बारे में बहुत क्रिटिसिज्म एंड स्टिंगिंग क्रिटिसिज्म उन्होंने उनको वर्चुअली ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट एक बोला कि ये जो इन्होंने किया कि ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट है।
क्रिटिसिज्म किया। जी बिल्कुल। सिर्फ वो नहीं, बॉलीवुड ने भी स्टैंड लिया था, लेकिन
बिल्कुल और वो सब आज चुप हैं।
पिछले साल भी जब सुशांत सिंह राजपूत के सुसाइड के बाद आपने अपनी किताब में जिक्र भी किया है कि बॉलीवुड का साइलेंस, उनको जिस तरह से डीमोनाइज किया गया, क्योंकि एक तरह से बॉलीवुड जो है हिंदुस्तान के कॉम्पोजिट कल्चर को दर्शाता है, तो प्रेशर डालने के लिए कि आप मत दर्शाइए, आप मेरे पॉलिटिकल कंफर्ट वाली सिनेमा बनाइए।
जी। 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 बिल्कुल। जी। जी।
क्या ऐसा ट्रेंड सोच आई है?
बिल्कुल एंड एंड प्रधानमंत्री ने भी तो बोला भी है उनको कि आप नेशन बिल्डिंग सिनेमा बनाइए।
जी।
अब नेशन बिल्डिंग के बहुत बहुत अलग-अलग अर्थ होते हैं।
नेशन बिल्डिंग सिनेमा क्या होती है? जी।
बट जो बॉलीवुड ने समझा है कि आप पेट्रियाटिक, नेशनलिस्टिक, आर्मी, रॉ, आप ऐसी चीजें बनाइए जिसमें देश उरी उरी बनाइए।
उरी, उरी बनाइए, मतलब सर्जिकल स्ट्राइक को पूरी तरह से रोमांटिसाइज कर दिया।
बिल्कुल, तो आप ऐसी फ़िल्में दिख दिखाइए और ये बॉलीवुड का ब ये जो कंट्रोल करना चाहते हैं बॉलीवुड को, ये सब पॉलिटिकल पार्टीज़ करना चाहती हैं। ये नहीं कि बीजेपी अलग है, कांग्रेस ने भी किया है, हमने देखा है इमरजेंसी के वक़्त अ, जो भी उनके बिल्कुल।
जी। नहीं, किस्सा कुर्सी का बनाई गई थी, मतलब हमें पता है, मतलब इंदिरा गांधी का टेम्पलेट बहुत हद तक आज के तमाम नेताओं के ऊपर लागू होता है।
बिल्कुल, आंधी में जो अ, फ़िल्म बैन करी, ऑलमोस्ट बैन करी अ, वो क्यों करी?
बिल्कुल। जी।
क्योंकि उसमें दिखाया कि मिसेज़ गांधी अ, उनका ऐसा कैरेक्टर है जो स्मोक करता है, ड्रिंक करता है, मतलब ऐसी छोटी-छोटी चीज़ों पर। बट ये ये जो सॉफ्ट पावर है बॉलीवुड का, every political party wants to control it, but BJP सबसे अच्छी तरह समझती है कैसे कंट्रोल करना।
हम्म।
और ये हम 1998 से देख रहे हैं, जब से सुषमा स्वराज आईएनबी मिनिस्टर थी, उन्होंने बॉलीवुड को इंडस्ट्री स्टेटस दिया, कैन में वो गई, अ, बहुत बड़ा जी।
जी। मैं मैं थोड़ा और याद दिलाता हूँ, सुषमा स्वराज की आपने बात की, मेरे को अचानक याद है, तेरह दिन की सरकार थी, वो भी आईएनबी मिनिस्टर थी, सुषमा स्वराज ही थी।
जी। जी। जी।
क्या बंद किया उन्होंने? वीडियोकॉन का एडवर्टाइजमेंट।
वीडियो, बिल्कुल।
क्यों? आप ही बताइए।
अ, नहीं मुझे अ,
स्कर्ट हवा में उड़ रहा है, मैरिलिन मोनरो स्टाइल उड़ रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल, मुझे अभी अभी याद आया, बिल्कुल।
तो तो ये ये भारतीय संस्कृति के खिलाफ है, ये उप संस्कृति का प्रचार है।
तो इनको ना या
मुझे याद है ये एग्जैक्टली यही शब्द बोले गए थे, ये उप संस्कृति का प्रचार हमारे विज्ञापनों द्वारा हम नहीं होने देंगे, चाहे हमारी सरकार इतने ही दिनों के लिए रहे।
सुपर्ब।
तो
इसीलिए मुझसे अ, मुझे आपसे बात करने में इतना मजा आता है। We I learn so much, but that is the point ना, उनको समझ आ गया था कि कितना पावरफुल है मीडियम, और अगर हम इसको कंट्रोल कर पाएँ तो इंडस्ट्री स्टेटस से उन्होंने कहा अच्छा वो अंडरवर्ल्ड का मनी खत्म हो गया, बैंक लोन मिलने लगे, बट उनके जैसा सिनेमा भी बनने लगा और ये बहुत ज़रूरी है।
ये मीडियम, ये बहुत
और ये जो चीज़ है ये सरकार बहुत ही समझती है इसको and they understand it beautifully and bar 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 the Prime Minister goes to meet the directors, they come to meet him, selfie लेते हैं।
जी।
It's not just a polite occasion, the the idea is कि सबसे बड़े बड़े जो इनके डायरेक्टर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, पद्मश्री क्यों मिलता है उनको? ऐसे तो नहीं चैरिटी में नहीं मिलता है।
ये बोलने के लिए आज़ादी तो 2014 में मिली, दो हज़ार उन्नीस सौ सैंतालीस में तो मिली नहीं थी।
बिल्कुल उन्नीस मिली नहीं ना, तो वो एक बहुत ही ये एक जो हिंदुत्व का प्रोजेक्ट है ये खाली पॉलिटिक्स पे सीमित नहीं है, क्योंकि इनको समझ आई है कि जो बॉलीवुड का इन्फ्लुएंस है, जो पॉपुलर कल्चर का इन्फ्लुएंस है,
पॉपुलर कल्चर पे भी, और उसका सबसे बड़ा जो इन्फ्लुएंसिंग जो इंस्टीट्यूशन है वो है बॉलीवुड का, और जो बाकी जो रीजनल सिनेमा में भी मेरे ख्याल से ऐसा देखने को मिलेगा।
बॉलीवुड, बिल्कुल। हाँ, बट तमिल और सदर्न सिनेमा में उतना कंट्रोल नहीं है क्योंकि उनके अपने हीरोज हैं, अपने अपने पॉलिटिक्स, अपना पॉलिटिक्स है।
अभी नहीं है, पता नहीं आगे होगा या नहीं होगा। हाँ
और इस इस सॉफ्ट पावर के ये तीन लोग सबसे बड़े सिंबल्स हैं।
जी। आपने इनकी बात की, 1988 की बात की, एक मेरे दिमाग में एक सवाल आता है कि क्या इनके सक्सेस का कारण है थ्रू द नाइन्टीज़? हम बताएं, आपने बताया कि हिंदुस्तान की राजनीति बदलने लगी थी, अयोध्या आंदोलन काफ़ी पावरफुल हो गया था, एटी एटी नाइन में शिलान्यास हुआ था, 92 में डेमोलिशन हुआ था।
जी। मंडल भी आया था, मार्केट भी आया था। जी।
ये लोग ये सबसे हावी होते हैं पोस्ट 92।
जी।
तो क्या इसकी वजह है कि 92 के बाद और 2002 तक वो जो डेकेड था 92 टू 2002, वो लिबरलाइजेशन का दौर था जब बीजेपी में थोड़े बहुत कंफ्यूजन्स थे कि whether on the strength of our ideology can we come forward.
जी।
Advani had to go back, Vajpayee the moderate face had to be pushed ahead so that और एलाइज आ सकते थे। तो क्या वो जो विंडो मिला उसी की वजह से इन तीन खान को, जो आज के तारीख में खान है, कोट अनकोट खान है, और उस समय ये कोट अनकोट नहीं थे, खान थे, उनको ब्रीदिंग स्पेस मिला और तब वो लोग अपने, अपने कैपेसिटी को, अपने स्टारडम को एस्टैब्लिश कर पाए।
बिल्कुल। बिल्कुल, और ये ही नहीं, जो इन्होंने किरदार करे स्क्रीन पर, वो भी किसी हद तक सबकॉन्शियसली या सबलिमिनली इस हिंदुत्व प्रोजेक्ट को बढ़ाते गए।
जी
अगर आप डी डी एल जे देखेंगे, बहुत सबकॉन्शियसली, मगर ये हो रहा था।
जी बिल्कुल।
हम अगर आप अ, परिवार, वैल्यूज, रिचुअल्स, करवा चौथ का रिचुअल अगर <laughs> डीडीएलजे नहीं बनती, it would have never become a national festival.
परिवार, वैल्यूज,
Kabhi Khushi कम कभी गम ले लीजिए, सूरज बड़जात्या और प्रेम।
जी, सूरज बड़जात्या को तो बोला ही जाता था कि आपने शायद किताब में लिखा है कि it was a good marriage video, you know.
जी। Exactly. तो तो I think ये जो किरदार भी कर रहे थे स्क्रीन पर, किसी हद तक ये ये जो कंफ्यूजन था, ये बीजेपी के ही माइंड में नहीं था, इंडिया के माइंड में भी था कि अच्छा हम मटीरियलिज्म, कंज्यूमरिज्म की तरफ चल रहे हैं, बट हाँ हमारा ट्रेडिशन अभी सैक्रोसैंक्ट है और हम इस ट्रेडिशन को थोड़ा मॉडर्नाइज कर रहे हैं, तो हम करवा चौथ करते हैं, हाँ बट वो आदमी भी फास्ट कर लेता है वाइफ के साथ, तो ये सब चीज़ें हो रही थी।
हम्म।
बट हाँ ये विंडो था और इस विंडो का इन्होंने प्रॉस्पर किया।
और शायद इसी की वजह से इन्होंने प्रॉस्पर किया
बट हम जब आप देखेंगे 2002 के बाद 2005, 2006, 2007 बदलाव आता है, इनकी फिल्में भी बदलती है और देश तो बद, बदल ही रहा था।
धीरे धीरे। जी, एक आखिरी सवाल, जैसे हम लोग इस कार्यक्रम में अपने डिस्कशन के अंत के आखिरी दौर में जा, जाते हैं, आपने जिक्र किया कि शुरू में जब आज़ाद हिंदुस्तान होने, दो जो सबसे बड़े सुपरस्टार्स थे, मेल्स में Dilip Kumar और हीरोइंस में मधुबाला, दोनों मुसलमान थे।
जी। मधुबाला।
लेकिन ये उस समय स्टार बन रहे थे जब हिंदुस्तान पार्टीशन के वायलेंट दौर से गुजर रहा था।
जी।
ये मुसलमान होने के बावजूद मुसलमान नाम लेके नहीं पढ़ते हैं।
जी।
मधुबाला के बारे में बहुत कम लोगों को पता है कि उनकी वास्तविक नाम क्या है, बाकी लोगों को विकिपीडिया पे जाके सर्च करना पड़ेगा।
जी। हाँ।
Dilip Kumar के बारे में चलिए तब भी लोगों को पता है। क्या ये दौर फिर से आ गया है? तीन खान आए, तीन खान रहे, तीन खान चुप हो गए। जो चीजें बोलते थे, जैसे आपने कहा पोस्ट 2002 राइट्स, Aamir Khan ने बोला, शाहरुख खान ने भी बहुत बोला, कबीर खान का रोल है, सलमान भी बहुत ने भी बोला।
सलमान Salman Khan ने भी बोला।
Salman Khan तो सबसे पहले चुप हो गए और बल्कि मतलब मोदी जी के साथ पतंगे उड़ानी शुरू कर दी, तो तब से चुप हो गए।
जी। जब उन्होंने पतंग तभी चुप हो गए।
तो बॉलीवुड के धीरे धीरे काफी सारे लोग बदलते गए। तो क्या वक्त फिर से ऐसा आ गया कि तीन खान एक तो हमारे साइमल्टेनियसली कल्चरल स्पेस को कभी साइमल्टेनियसली डोमिनेट नहीं करेंगे, और शायद आने वाले दिनों में अगर किसी मुसलमान एक्टर को पॉपुलैरिटी हासिल करने के एम्बिशंस रखने तो अपना नाम बदल के आना।
मुझे नहीं लगता नाम बदल के आना पड़ेगा। अ, अ, इस समय में ऐसा कुछ हो नहीं पाएगा क्योंकि बहुत ट्रांसपेरेंसी है अब, सोशल मीडिया है, सबको सब कुछ पता है।
जी। जी।
नाम ना बिल, बिल्कुल कि ये देखिए असली नाम ये है।
मतलब सबसे पहले राइट विंगर ही पर्दाफाश कर देंगे कि का, का, कावेरी का असली नाम मतलब सबीना है।
<laughs> बिल्कुल। तो ये अ, अ, <laughs> ये भी हो सकता है।
सॉरी सॉरी
बट बट ये ये नहीं होगा, नाम नहीं बदलेंगे, बट उनकी जो कंस्टिट्यूएंसी होगी वो बहुत ही पर्टिकुलर नीश होगी और उनको ट्रांसेंड करने के लिए उनको पता नहीं क्या करना प, करना पड़ेगा, कितना उनको आइदर अदर को सिंबलाइज करना पड़ेगा या खुद को या
जी। मतलब खुद होते हुए मतलब खुद का रोल ना कर पाएँगे, कुछ और बन।
कुछ और, कुछ और करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कि ये दौर आएगा, हम हैं ही उस दौर में। हमारे जो तीन इतने बड़े खान हैं, इतने बड़े सुपरस्टार्स हैं, उनका करियर भी ऑलमोस्ट लास्ट लेग्स पर है।
बिल्कुल।
आई थिंक तीन चार साल, पाँच साल, फिर वो पाँच साल के बाद हमें Amitabh Bachchan के रूप में मिलेंगे, क्या पता।
बिल्कुल बिल्कुल। दादा परदादा बनने लगेंगे।
एग्जैक्टली। बट ऐसा दौर आएगा कि हम आ, हमें जैसे देविका रानी ने Dilip Kumar को बोला कि यूसुफ खान लेके तो आप बड़े सुपरस्टार नहीं बन सकते, आप बन सकते हैं बट आप अपना नाम बदलिए। नाम नहीं बदलेगा बट उनको अपनी पहचान बदलनी पड़ेगी।
बिल्कुल। और पब्लिक पर्सोना बदलना पड़ेगा, अदर के तौर पे आप नहीं रह सकते।
बिल्कुल नहीं, आपको जी
आप जो कहते हैं कि मेजॉरिटी को मानना चाहिए कि ये हमारा है, तब वो एक्सेप्ट करेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। और ये बीजेपी के लिए, इस सरकार के लिए सबसे बड़ा ट्रायम्फ होगा। एंड ये हो भी सकता है कि कहीं कोई ऐसा स्टार बन रहा होगा और जो पाँच साल के बाद हमारे सामने आएगा, जो बिल्कुल नया मुसलमान होगा, नए इंडिया के लिए नया मुसलमान होगा। हो सकता है, हमें क्या पता।
आगे पता नहीं क्या होगा। कावेरी जी, हमारे कार्यक्रम में आके बात करने के लिए बहुत धन्यवाद। आपकी किताब में एक बार और बताऊं, मुझे पढ़ के बहुत आनंद मिला। शुक्रिया।
शुक्रिया, thank you so much, thank you.
आप आगे भी इस तरह की किताबें लिखती रहें। उम्मीद करते हैं कि आज कावेरी बमजाई के साथ बात आप लोगों को भी रोचक तो लगी होंगी, लेकिन सोचने के लिए भी मजबूर किया होगा कि किस दौर में आके हम रुक गए। नमस्कार।